सीधे आते हैं पॉइंट पर और जानते हैं कि how to start pizza business वो भी आपके बजट में। अब ये बजट पचास हजार हो सकता है या कुछ लाख। तो Pizza business स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले डिसाइड करना होता है कौन सा Pizza business model होगा, क्योंकि जितने Pizza business ideas हैं उतने अलग-अलग उनके बिजनेस मॉडल्स हैं। इसलिए इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी देखते हुए Pizza business model डिसाइड किया जाता है। उसके बाद हम डिसाइड करेंगे मेन्यू, सेलिंग प्राइस और Pizza business profit margin. फिर करनी होती है प्लानिंग की how to promote pizza business and then हम आते हैं Equipments और सेटअप कॉस्ट पर और डिसाइड करना होता है Pizza business name. तो यह है पूरा प्रोसेस एक Pizza business स्टार्ट करने का और इस प्रोसेस के अकॉर्डिंग हम सबसे पहले डिसाइड करेंगे Pizza business model के बारे में। जैसा कि हमने शुरू में डिस्कस किया था, Pizza business model का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इन्वेस्टमेंट अमाउंट फाइनलाइज करना और उसके बाद डिसाइड करना है कि किस टाइप का पिज्जा बेचना है, पूरा का पूरा या पिज्जा बाय स्लाइस। देन हमें देखना है कि Pizza business कहाँ करना है, मार्केट से, घर में या क्लाउड किचन द्वारा। वैसे तो Pizza business करने के लिए सबसे पॉपुलर जगह है मार्केट एरिया और मार्केट एरिया में Pizza business डेढ़ सौ स्क्वायर फीट में दो टेबल और चेयर्स डालकर शुरू किया जा सकता है और पंद्रह सौ स्क्वायर फीट में एक प्रॉपर डाइनिंग रेस्टोरेंट बनाकर भी शुरू किया जा सकता है। आपको कितना बड़ा Pizza business शुरू करना है वो डिपेंड करेगा आपके इन्वेस्टमेंट अमाउंट पर। अगर मार्केट एरिया में Pizza business करना है तो ये तीन बातें ध्यान में रखने की आवश्यकता है। पहला कि दुकान चहल पहल वाले एरिया में होनी चाहिए। दूसरा, सड़क से दुकान की विजिबिलिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए और उनके बीच में कोई रुकावट नहीं हो। और हमारा तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि किराया बचाने के लिए गलती से भी पुअर विजिबिलिटी या कम फुटफॉल वाली जगह पर बिजनेस शुरू ना करें। तो अगर कोई मार्केट एरिया में बिजनेस नहीं करना चाहता है तो वो pizza business from home and dark kitchen के ऑप्शंस भी एक्सप्लोर कर सकता है। तो जब कोई Pizza business अपने घर से या डार्क किचन से शुरू करता है तो उसका पूरा बिजनेस मॉडल सिर्फ और सिर्फ डिलीवरी पर डिपेंड करता है। देन लॉजिकली इसके लिए स्विगी और जोमैटो से टाई अप करना पड़ेगा। अब क्योंकि इस बिजनेस मॉडल में कस्टमर सामने से चलकर नहीं आता है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अधिक से अधिक कस्टमर्स तक ब्रांड डायरेक्टली पहुंचे। और ये करने का एक तरीका है कि डिलीवरी प्लेटफॉर्म्स पर एग्रेसिवली प्रमोशन एंड स्कीम्स चलाना। और अगर ऐसा नहीं किया तो बिजनेस कभी भी ठीक से खड़ा नहीं हो पाएगा। और क्योंकि फूड एग्रीगेटर्स डिलीवरी करने का अच्छा खासा कमीशन लेते हैं तो बिजनेस का ओवरऑल एक हेल्दी मार्जिन बना रहे उसके लिए सोशल मीडिया के थ्रू डायरेक्टली भी सेल करने की कोशिश करें। और ये कैसे करना ये हम आगे जानेंगे। अब बढ़ते हैं आगे और जानते हैं how to decide menu for pizza business. Menu के दो पार्ट होते हैं, फूड एंड ड्रिंक्स। और फूड के भी दो टाइप होते हैं, पिज्जा एंड अदर आइटम्स। अब क्योंकि ये Pizza business है सबसे पहले हम डिसाइड करते हैं कि मेन्यू में कौन से पिज्जाज होंगे। और इसमें पहला स्टेप होगा पिज्जा बेस डिसाइड करने का। पिज्जा बेस दो तरीके के होते हैं, एक होता है प्री कुक्ड जो मार्केट में मिलता है और दूसरा होता है जो आप खुद बनाते हैं। अगर तो आप खुद पिज्जा बेस बना रहे हैं तब तो आप कई तरीके के बेसेस अपने मेन्यू में रख सकते हैं, जैसे कि thin crust, normal base, pan pizza, deep dish pizza वगैरह वगैरह। साथ ही में पिज्जा डिफरेंट साइजेस में भी होते हैं, जैसे कि eight inch, ten inch, twelve inch. But अगर आप प्री कुक्ड बेस यूज करना चाहते हैं तब इतने ऑप्शंस आपको नहीं मिलेंगे। मगर कम इन्वेस्टमेंट में बिजनेस शुरू करना है then pre cooked pizza base use करना ही पड़ेगा। Pizza बेस डिसाइड करने के बाद डिसाइड करना है कि Pizza के क्या कैटेगरीज होंगी, जैसे कि basic pizza, popular pizzas and premium pizzas. और इन कैटेगरीज में तीन से छह वैरायटी तक के Pizza होने चाहिए। मेन्यू में Pizza डिसाइड करने के बाद अब डिसाइड करते हैं अदर आइटम्स, जैसे कि गार्लिक ब्रेड जो तीन चार वैरायटीज में भी हो सकती है, साथ ही में pasta in white and red sauce भी हो सकता है। इसके अलावा कुछ फ्रोजन फूड आइटम्स भी मेन्यू में हो सकते हैं। और मेन्यू फाइनलाइज करने का प्रोसेस वेज और नॉन वेज दोनों के लिए करना है। खाने के बाद अब कुछ पीने के आइटम्स डिसाइड कर लेते हैं। कोल्ड ड्रिंक्स तो एक ऑब्वियस ऑप्शन है, साथ ही में आइस टी और मोहितोस भी सर्व किए जा सकते हैं। तो जब सब आइटम्स मेन्यू में फाइनलाइज हो जाएंगे तो मेन्यू कुछ इस तरह से दिखेगा। अगर तो आप एक छोटा पिज्जेरिया खोलना चाहते हैं या अपने घर से ही बिजनेस करना चाहते हैं तो इतने फूड आइटम्स सफिशिएंट होंगे। बट अगर आप एक प्रॉपर रेस्टोरेंट खोलना चाहते हैं then तो आपको अपना मेन्यू थोड़ा और बड़ा करना पड़ेगा। उसमें एडिशनल इटालियन आइटम्स जैसे कि रिसोटो और लसानिया भी ऐड कर सकते हैं और साथ में कुछ ब्रेकफास्ट आइटम्स भी रखने जरूरी हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट जानते हैं जो है pizza business profit margin. Pizza business का प्रॉफिट मार्जिन जानने के लिए हमें प्रोडक्ट प्राइसिंग डिसाइड करनी होगी, मगर वह करने का एक पूरा प्रोसेस होता है जो अगर मैंने यहां बताना शुरू किया तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है। इसलिए मैं आपको प्राइसिंग डिसाइड करने के दो सबसे आसान तरीके बताता हूं। पहला तरीका है कि हम जहां अपना Pizza business शुरू करना चाहते हैं उस एरिया में जो कॉम्पिटिशन है उनके प्राइस देख करके हम अकॉर्डिंगली अपने प्राइसेस सेट कर सकते हैं। और दूसरे तरीके में मेन्यू में जितने भी आइटम्स हैं सबका फूड मटेरियल एक्सपेंसेस निकाल लें और उसका थ्री या फोर टाइम्स एमआरपी रख लें। और अगर आपकी लोकेशंस में रेंट अधिक है, यानी कि आप किसी प्रीमियम लोकेशन पे हैं, तो आप मेन्यू में एमआरपी फूड कॉस्ट का फोर टू एट टाइम्स भी रख सकते हैं। बट गाइडेंस के लिए कंपटीशन की प्राइसिंग जरूर चेक कर लें, उससे आपको ये आइडिया लग जाएगा कहीं आप ओवर प्राइसिंग या अंडर प्राइसिंग तो नहीं कर रहे हैं। बेसिकली आपको ये इंश्योर करना है कि सभी खर्चे काट कर, जिसमें फूड कॉस्ट और ऑपरेशनल एक्सपेंसेस जैसे कि रेंट, सैलरी, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह वगैरह इंक्लूडेड हैं, आपका net profit margin total sale का कम से कम 25 से 35% होना चाहिए। और अगर इतना मार्जिन नहीं है तो इसका मतलब है कि या तो आपकी सेल कम है या फिर आपके खर्चे अधिक हैं या फिर आपने अपने प्रोडक्ट्स की प्राइस कम रखी है। अब यहाँ दो सवाल अक्सर पूछे जाते हैं। पहला, is a pizza business profitable? Pizza business बिल्कुल प्रॉफिटेबल है क्योंकि इसको कम इन्वेस्टमेंट में शुरू किया जा सकता है। साथ ही में Pizza बनाने की कॉस्ट भी कोई बहुत ज्यादा नहीं होती, in comparison to the sale price, तो मार्जिन भी अच्छा मिलता है। और इस बिजनेस का बेस्ट पार्ट यह है कि Pizza के साथ बहुत ज्यादा डिशेस रखने की आवश्यकता नहीं होती है, तो लिमिटेड मेन्यू में भी बढ़िया कमाई की जा सकती है। और इस बिजनेस की पॉपुलैरिटी का सबसे बड़ा कारण यह है कि जो कोई भी बेसिक कुकिंग जानता है वो भी ये बिजनेस शुरू कर सकता है। ये बिजनेस शुरू करने के लिए ना आपको शेफ होने की जरूरत है, ना ही किसी शेफ को रखने की। और जो दूसरा सवाल पूछा जाता है वो है कि how much profit do you make on a pizza. ये पॉइंट जरा ध्यान से सुनिए क्योंकि सभी Pizzas पर एक तरह का मार्जिन नहीं होता है। हम अपने Pizzas को दो कैटेगरी में बांट सकते हैं, पहला हाई सेल और दूसरा हाई मार्जिन। जो Pizza सभी के पास मिलते हैं जैसे कि मार्गरेटा या चीज ऑनियन टोमेटो, ये बेसिकली आपके वॉल्यूम Pizzas होते हैं, तो इनमें आपका मार्जिन कंपेरेटिवली बाकियों से कम होता है। वहीं कुछ प्रीमियम रेंज के Pizzas होते हैं जिनमें double cheese, olives, jalapeno, red paprika जैसे इंग्रेडिएंट्स यूज होते हैं तो उनमें मार्जिन ज्यादा होता है, इसलिए आपका menu running pizzas and premium pizzas का बैलेंस होना चाहिए। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है how to promote pizza business. Pizza business को प्रमोट करने के लिए ज्यादा खर्चे की जरूरत नहीं है, बस थोड़ी सी स्मार्टनेस चाहिए। सबसे पहले अपनी गूगल बिजनेस प्रोफाइल बनाएं और फिर इंस्टाग्राम या फेसबुक में से किसी एक पर अपना बिजनेस अकाउंट खोलें। वहां अपने प्रोडक्ट्स की इमेजेस डालें और कस्टमर्स के लिए जो स्कीम दे रहे हैं उसकी इंफॉर्मेशन पोस्ट करें। अब ये स्कीम हो सकती है जैसे किसी दिन एमआरपी पर 25% ऑफ, तो किसी दिन Pizza के साथ गार्लिक ब्रेड फ्री, या किसी दिन एक Pizza पे दूसरा फ्री। तो क्या स्कीम देनी है और कितनी फ्रीक्वेंटली कोई स्कीम देनी है, ये आपको मार्केट देखकर डिसाइड करना होगा। इनफैक्ट स्कीम का खर्चा कंपनसेट करने के लिए प्रोडक्ट प्राइस को शुरू से ही थोड़ा बढ़ाकर रखा जा सकता है। अब एक सवाल यहाँ अक्सर पूछा जाता है कि how to attract customers to buy pizza. Customers को हम दो तरीके से अट्रैक्ट कर सकते हैं। पहले स्कीम्स एंड प्रमोशन से, वो हम ऑलरेडी देख चुके हैं, और दूसरा तरीका है टेस्ट से। अगर Pizza का टेस्ट ऐसा हो जिसको खाने के बाद कस्टमर्स को लगे कि वो टेस्ट बाकियों से डिफरेंट है, तो कस्टमर बार बार वापस आएगा। अब किसी Pizza का टेस्ट तीन तरीके से एनहेंस किया जा सकता है। पहला Pizza सॉस, तो अगर आप अपने Pizza सॉस खुद बनाते हैं तो उसमें कुछ यूनिक फ्लेवर्स इन्फ्यूज कर सकते हैं। दूसरा है इटालियन सीजनिंग, ये भी आप अगर खुद बनाएंगे तो बेटर होगा क्योंकि इससे कस्टमर कुछ अलग टेस्ट मिलेगा। और तीसरा तरीका है मेयोनीज। आजकल बहुत अलग अलग फ्लेवर्स के मेयोनीज आते हैं, तो चीज के साथ कोई एक फ्लेवर का मेयोनीज यूज करके एक बिल्कुल अलग टेस्ट डेवलप किया जा सकता है। तो अब आते हैं अपने मेन पॉइंट पर, Pizza business plan. हम Pizza business प्लानिंग कम इन्वेस्टमेंट और बड़ी इन्वेस्टमेंट दोनों के लिए करेंगे। तो हम अपने Pizza business प्लानिंग की शुरुआत करते हैं और जानते हैं पचास हजार के आसपास की इन्वेस्टमेंट करके कैसे Pizza business शुरू किया जा सकता है। तो ये करने के लिए हमारी प्री कंडीशन है वो ये कि इसके लिए सिर्फ प्री कुक्ड Pizza बेस जो मार्केट में मिलता है उसको यूज करना होगा। तो चलिए अब देख लेते हैं जो Equipments लगेंगे और जानते हैं कैसे कम से कम कॉस्ट में पूरा जुगाड़ बैठाया जाए। सबसे पहले लगेगी वर्किंग टेबल। ये यूजुअली एल्यूमिनियम की होती है जिस पर Pizza और बाकी आइटम्स असेंबल किए जाते हैं और, और इसी पर उनको बनाने के बाद रखा जाता है और सर्व करने से पहले फाइनल टच दिया जाता है। अब अगर कोई एल्यूमिनियम टेबल सेकेंड हैंड मिल जाती है तब तो ठीक है, नहीं तो एक सेकेंड हैंड वुडन टेबल लीजिए और उस पे एल्यूमिनियम या स्टील की शीट लगा दीजिए, एकदम सस्ते में काम हो जाएगा आपका। दूसरी मेजर Requirement है चीज और बाकी फूड आइटम्स रखने के लिए फ्रीजर एंड रेफ्रिजरेटर। इसका सरल और सस्ता उपाय है एक सेकेंड हैंड रेफ्रिजरेटर जैसा हम घर में यूज करते हैं वो ले लीजिए। उसके फ्रीजर में चीज स्टोर की जा सकती है, बाकी आइटम्स जैसी कटी हुई वेजिटेबल्स फ्रिज में रखी जा सकती हैं। एक बार जब आपका बिजनेस चल जाए तब आप डीप फ्रीजर और वेसी कूलर रख सकते हैं। तीसरी Requirement है बेक करने के लिए oven, और इसमें चीप एंड बेस्ट ऑप्शन है Electric tandoor का। ये अमेजन और लोकल मार्केट दोनों में आसानी से मिल जाता है। हमारा फोर्थ Requirement है एक्सेसरीज जैसे कि Pizza pan, Pizza peel या Gripper oven में Pizza डालने और निकालने के लिए। उसके बाद Pizza cutter और सर्व करने के लिए कटलरी और पार्सल के लिए पैकिंग आइटम्स। पांचवी Requirement है कस्टमर को बैठाने के लिए टेबल और चेयर और कस्टमर से डील करने के लिए एक सेल्स काउंटर। और ये दोनों चीजें आपको बहुत सस्ते में मिल जाएंगी। आप प्लास्टिक में एक टेबल और चार चेयर वाले सेट ले सकते हैं और सेल्स काउंटर आपको सेकेंड हैंड बड़ी आसानी से मिल जाएगा। तो ये बेसिक Pizza business आप पचास हजार के आसपास इन्वेस्टमेंट करके बड़े आराम से शुरू कर सकते हैं। आपके रेफरेंस के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ रिक्वायर्ड आइटम्स के लिंक दिए हैं, उससे आपको प्राइसिंग का आइडिया मिल जाएगा। अब जानते हैं कि एक अच्छा Pizza Restaurant बनाने के लिए क्या Requirements है। ज्यादातर अच्छे रेस्टोरेंट्स फ्रेश डो से Pizza बनाते हैं, उसके लिए जो Equipments लगते हैं वो है dough maker, pizza dough tray for proofing and storage, pizza proofing machine, pizza preparation table with topping containers, deck oven या pizza oven with stone oven और Wood fried Pizza oven जैसे मेन Equipments की रिक्वायरमेंट होती है। इसके अलावा जो छोटे मोटे Equipments लगते हैं वो है pizza pan, pizza peel, pizza screen, pizza cutter, wooden serving bat, docker, pizza base पर होल बनाने के लिए, lifter, gripper, sauce ring, pizza stool and packaging material. Description box में आपको ये लिस्ट मिल जाएगी। तो अगर आप इन सभी आइटम्स में सबसे सस्ता ऑप्शन भी चुनते हैं तो भी इन्वेस्टमेंट कम से कम दो लाख के आसपास आएगी और अगर इसका प्रीमियम वर्जन लेते हैं तो पच्चीस लाख तक की इन्वेस्टमेंट जा सकती है और अगर इंपोर्टेड आइटम्स यूज करते हैं तो पचास लाख तक टोटल इन्वेस्टमेंट जा सकती है। इसके अलावा जहां पर भी बिजनेस शुरू होगा वहां पर सिविल वर्क और इंटीरियर्स का खर्चा अलग से है। अब जानते हैं Pizza business name ideas. अगर कोई Pizza business शुरू करता है तो उसको अपने बिजनेस का एक ऐसा नाम रखना चाहिए जिसको सुनते ही समझ में आ जाए कि वो किस चीज का बिजनेस है। इसका एक लाभ तो यह है कि ऐसे नाम कस्टमर के दिमाग में ज्यादा टाइम तक रहते हैं। तो आप इन कुछ वर्ड्स को यूज करके एक बढ़िया नाम रख सकते हैं और ये वर्ड्स हैं Pizza, पिज्जेरिया। पिज्जेरिया वो होता है जहां Pizza बेचा जाता है। Then Italy, Sicily, Naples, New York, Chicago. Italy वो देश है जहां Pizza का जन्म हुआ, उसी का एक प्रांत है सिसिली और एक शहर है नेपल्स। और इसके अलावा न्यूयॉर्क और शिकागो के अपने अलग स्टाइल के Pizza होते हैं। तो इन वर्ड्स को यूज करके आप अपना Pizza business का नाम रख सकते हैं, जैसे कि Pizza Palace, Desi Pizzeria, Little Italy, Naples House, New York Wonder Pizza, Chicago Delight Pizzeria. मैंने एग्जाम्पल में जो भी नाम लिए हैं, हो सकता है वो नाम किसी के पास रजिस्टर्ड हो, मैंने चेक नहीं किया है। तो अपने Pizza business का नाम फाइनलाइज करने से पहले चेक कर लें कि वो ब्रांड किसी और के पास तो रजिस्टर्ड नहीं है। और अगर आप ऐसे ही बहुत कम इन्वेस्टमेंट में एक और बिजनेस आइडिया जानना चाहते हैं तो ये वीडियो देखें, नहीं तो ये वाला वीडियो भी आपको पसंद आएगा। Thank you for watching.